हेलो दोस्तों, आज हम एक शेयर से रिलेटेड बातें कर रहे हैं जिसका नाम National Standard India Ltd है। इस शेयर की बात करें तो ये शेयर आज से एक डेढ़ साल पहले उन्नीस हजार रुपए के आसपास चलता था। आज ये शेयर छियालीस सौ रुपए के आसपास चल रहा है। ठीक है, तो लगभग लगभग बहुत अच्छा खासा गिर चुका है। तो क्या ये अपॉर्चुनिटी है या एक धोखा है अभी भी? और जो उन्नीस हजार के लेवल पे अटके हैं उन्हें क्या करना है, ठीक है, उन सब चीजों से रिलेटेड बातें करेंगे, जानेंगे इस कंपनी से रिलेटेड। बट बिफोर the आगे बढ़े और जाने इस कंपनी से रिलेटेड, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट और की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीजों को सीखने पे फोकस करें। सीखने के लिए वीडियोस देखेंगे, इतनी सारी वीडियोस आपके सामने बनाई गई है, आपको सिखाने के पर्पज से बताई गई है, स्टॉक्स को एनालिसिस के पर्पज से बताई गई है, है ना, एजुकेशनल पर्पज से बताई गई है। तो जाके देखिए, सीखिए। और सीखने का दूसरा तरीका है, सबसे पहले अगर आप सीरियस है STOCK MARKET में, पैसा बनाना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं और कुछ करना चाहते हैं, तो ये पूरा कोर्स है जहाँ पर बेसिक्स टू एडवांस हम कोर्स करते हैं, है ना, जहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव करके हमारे कोर्स की डिटेल ले सकते हैं। और साथ में काम करना है तो साथ में काम भी कर सकते हैं। Basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों शेयर भागते हैं, क्यों शेयर गिरते हैं, risk management, risk man, risk reward ratio, सब कुछ आपको पता चलेगी। वन टू वन क्लासेस है, पच्चीस हजार रुपए का कोर्स है, थ्री मंथ की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाता है। एक बार कोर्स कंप्लीट हुआ तो पीछे मुड़ के देखने की जरूरत आपको पड़ेगी नहीं। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस पर, यहाँ पर कंपनी से रिलेटेड, बट उससे पहले याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। और यहाँ पर देखिए National Standard India Ltd को मैंने यहाँ पर सबसे पहले जब मैंने एक डेढ़ साल पहले देखा था तो ये शेयर दस हजार रुपए के आसपास चल रहा था और दस हजार रुपए से ये शेयर नॉन स्टॉप लगभग उन्नीस हजार रुपए तक यहाँ पर टच करता हुआ नजर आया। ठीक है, बट मुझे कुछ चीजें समझ में नहीं आई तो इसलिए मैंने दूर रहना यहाँ पर सही समझा, है ना। और यहाँ पर हम बात करें कंपनी करती क्या है, तो देखिए incorporated in nineteen sixty two, is presently, uh, presently engaged in the business of real estate development, है ना, तो कंस्ट्रक्शन के बिजनेस में, रियल एस्टेट के बिजनेस में, और company is a part of what, company is a part of Lodha group, है ना। तो लोधा ग्रुप एक बहुत बड़ा ग्रुप है, इनका खुद का यहाँ पर शेयर भी है सिंस मई ट्वेंटी इलेवन, है ना। और यहाँ पर बात करें it is a subsidiary of Anant construction of farm, farms India limited. तो यहाँ पर इनकी वेबसाइट पे भी आप क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर इनकी वेबसाइट आएगी और लोधा के नाम से यहाँ पर आएगा। तो इस ये इसका पार्ट है, याद रखिएगा लोधा ग्रुप का, बट ये यहाँ पर आ, लोधा ग्रुप नहीं है, है ना, पूरा का पूरा। तो इस चीज को हमेशा याद रखना है। मार्केट कैप की बात करें तो यहाँ देखिए nine nine thousand three hundred crore rupees के आसपास का यहाँ पर मार्केट कैप है, है ना। तो यहाँ पर दूसरी चीज बात करें, इंडस्ट्री का पी थर्टी सेवन का है, इसका पी उन्नीस हजार रुपए से चार हजार छियालीस सौ के आसपास चल रहा है, बट स्टिल इसका पी छह सौ अड़तीस का है। तो जब भी देखिए, मैं हमेशा कहता हूँ, क्या कहता हूँ कि पी देख के आपको काम नहीं करना, आपको पी देख के ये नहीं डिसाइड करना कि शेयर महंगा हो गया है, आपको पी देख के ये डिसाइड नहीं करना कि ये शेयर बहुत सस्ता है। आपको क्या करना है, आपको पी के बेस पे काम नहीं करना, बट नजरअंदाज भी नहीं करना। 600 का पी, 100 का पी, 150 का पी, 200 का पी, है ना, सस्टेनेबल नहीं होता। और उसके अलावा बात करें तो वहां पर फिर ग्रोथ के भी चांसेस नहीं रहते, है ना। उस केसेस में क्या होता है, उस केसेस में चीजें गिरती हुई नजर आती है और जब तक वो या फिर रुकता हुआ नजर आता है, कंसोलिडेशन में जाते हैं, बहुत सारे साल कंसोलिडेशन में जाते हैं। और आप अगर शेयर को खरीद रहे हो तो आप क्या चाहते हो, आप चाहते हो कि मैंने शेयर खरीदा, कुछ टाइम बाद यहाँ पर एक अच्छी खासी मूव आए और मैं वहां पर से पैसा बनाऊं और निकलूं, राइट। तो यहाँ पर आप ऐसी कंपनी में अगर लेते हो तो आप हमेशा फंसोगे। डिविडेंड कंपनी देती नहीं है। दस की फेस वैल्यू है, 181 का इंट्रिंसिक वैल्यू और बुक यहाँ पर प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करें thirty point thirty five point nine है, जो कि यहाँ पर बहुत ज्यादा है, ठीक है। यहाँ पर बात करें रिटर्न ऑन एसेट 5.66% है, gross profit margin last quarter का लगभग 100% है, सेल्स ग्रोथ 25 के परसेंट के आसपास है और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न जैसे कि हमने बात करी थी कि ये शेयर लगभग उन्नीस हजार रुपए के आसपास 2021 नवंबर में गया था और उसके बाद लगातार गिरावट और गया भी कहाँ से था, गया भी अगर आप देखो तो यहाँ पर कोविड की गिरावट में तो ये share forty four rupees thirty five rupees के आसपास आया था और वहां से कहाँ पर गया तो पैसे भी यहाँ पर अच्छे खासे बने हैं। आगे बढ़ते और जानते हैं तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर देखिए कंपनी के पास कुछ दिखाई नहीं देता है ना, कभी छह करोड़ की सेल हो जाती है, कभी कितना, कभी बिल्कुल ही खत्म हो जाता है। तो ये नंबर्स मुझे यहाँ पर समझ में नहीं आ रहे थे और अभी भी आप देखोगे तो यहाँ देखिए अभी भी नंबर आया तो यहाँ पर कुछ दिखाई नहीं देता। साथ में यहाँ पर just because of other income यहाँ पर कंपनी दो करोड़, तीन करोड़, चार करोड़, छह करोड़, दस करोड़ कभी कभी प्रॉफिट दिखा देती है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि ये सब्सिडरी बिजनेस में है तो उस वजह से होता होगा। अदरवाइज यहाँ पर हम बात करें तो कुछ यहाँ पर खास नहीं दिखाई देता। यहाँ पर देखोगे तो पहले कंपनी यहाँ पर काम करती थी, अभी देखोगे तो अभी कंपनी बिल्कुल भी काम नहीं कर रही। तो जब अभी कंपनी काम नहीं कर रही तो हम अभी के बेस पे काम यहाँ पर देखेंगे ना, हम कंपनी के पास्ट के बेस पे चीजों को नहीं देख सकते, राइट। पास्ट के बेसिस पे भी चीजों को देखनी चाहिए, बट टाइम टू टाइम चीजें अलग अलग स्टॉक्स में, क्योंकि स्टॉक मार्केट है, स्टॉक मार्केट में बहुत सारी चीजें वो होती है जो आपको नजर नहीं आती और बहुत सारी चीजें आपको वो करनी पड़ती है जो आउट ऑफ द बॉक्स होती है, आउट ऑफ द बुक होती है, है ना। तो उस तरीके से आपको यहाँ पर एनालिसिस करनी पड़ती है और उसके बेस पे यहाँ पर ही आपको समझ के सोच के आपको इन्वेस्ट करना होता है। बात करते हैं आगे की, रिजर्व्स की बात करें दो सौ उनतालीस करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है, ठीक है। बात करें कंपनी के यहाँ पर कैश की तो यहाँ पर छोटा मोटा एक करोड़ रुपए के आसपास का कैश पड़ा हुआ है, नेगेटिव कैश फ्लोज है। और यहाँ पर आप देखेंगे प्रमोटर्स के पास सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास की होल्डिंग है अभी भी, ठीक है। और प्रमोटर्स कौन है? प्रमोटर्स ऑब्वियसली बात है, आई थिंक यहाँ देखिए अनंत कंस्ट्रक्शन, ये इनके यहाँ पर प्रमोटर है। पब्लिक की बात करें छब्बीस परसेंट की होल्डिंग है और छब्बीस में भी आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पर आप देखिए तो लगभग लगभग अच्छी खासी होल्डिंग तो यहीं पर ही नजर आ रही है, है ना। यहाँ पर आप देखिए बारह बारह और है ना, तो अच्छी खासी होल्डिंग यहाँ पर है, तो कम लोग फंसे हैं, बिल्कुल ना के बराबर फंसे हैं, ठीक है। थोड़े बहुत ही लोग फंसे हैं, ज्यादा यहाँ पर दिखाई नहीं देता कि यहाँ पर ज्यादा लोग यहाँ पर फंसते हुए नजर आए हैं, ठीक है ना। फिर भी यहाँ पर आप देखिए देखोगे, ठीक है ना, तो काफी लोग तो यहाँ पर पहले ही निकल चुके थे, तो जिन जो भागे हैं, ठीक है ना, अच्छा खासा प्रॉफिट में ही बैठे हुए हैं ये लोग अभी भी। तो हम ऐसा नहीं कह पाएंगे कि यहाँ पर काफी लोग फंसे हैं, हाँ कुछ लोग जरूर फंसे होंगे, रिटेल इन्वेस्टर जो यहाँ पर इसमें पीक पे लेके बैठे हुए हैं। तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, जानते हैं चार्ट से रिलेटेड कि चार्ट क्या कह रहा है। और उससे पहले रिक्वेस्ट है, IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, नंबरों को नोट करके साथ में काम और यहाँ पर कोर्स कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, चार्ट से रिलेटेड बातें करते हैं, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, याद रखिएगा। देखिए बीच बीच में यहाँ पर शेयर को भगाया जा रहा है और जबरदस्ती भगाया जा रहा है। आपको क्या यहाँ पर कुछ दिखाई दे रहा है? मुझे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है। मुझे यहाँ पर कोई नंबर यहाँ पर समझ में नहीं आ रहे, ठीक है। जो कंपनी आगे पिच पहले यहाँ पर काम किया करती थी वो कंपनी अब काम नहीं करती, ठीक है ना। तो पुरानी परफॉर्मेंस के बेस में हमें चीज़ों को जज नहीं करना है। दूसरी बात अगर हम बात करें तो अठारह हजार के लेवल पे जो फंसे हुए हैं उनको क्या करना है। मुझे लगता है कि आपके पास जो छोड़ा बहुत पैसा बचा हुआ है ना, एक तो निकाल लीजिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये शेयर कितने साल तक इसी रेंज में चलता हुआ नजर आएगा या फिर और ज्यादा यहाँ पर ये जिस तरीके से भागा था ना उसी तरीके से यहाँ पर अगर आ जाए छह सौ रुपए के आसपास तो कोई बड़ी बात नहीं होगी, कोई बड़ी हैरानी वाली बात नहीं होगी, क्योंकि कंपनी के शेयर में कुछ भी यहाँ पर नहीं दिखाई देता। और याद रखिए अगर ये शेयर भागता भी है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि सारे के सारे शेयर किसने लेके रख रखे हैं, प्रमोटर्स और उनके आ, कुछ ग्रुप के शेयर अच्छे खासे एच एन आईज है, है ना, उन्होंने यहाँ पर शेयर लेके रख रखे हैं, तो वो भगाएंगे तो जरूर, है ना। तो ये क्या है, एक डम पंप और डंप वाला स्टॉक है ना, वो है ये। यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप जाओगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा लगातार अपर सर्किट पे ये शेयर चला है, तो इसे पंप किया गया है, पंप करने के बाद इसे डंप किया गया है ना। तो जब नीचे भी आया है तो बेचने का मौका बीच बीच में मिला है, बट स्टिल यहाँ पर उन्नीस हजार रुपये वाला स्टॉक पंद्रह हजार रुपये पे अगर आपको या फिर दस हजार रुपये पे आपको मौका मिल रहा है तो मुझे तो नहीं लगता कि आप फिफ्टी परसेंट पे लॉस पे बेचोगे। अभी भी हम बात करें तो अच्छे खासे लॉस में चल रहा है। अगर हम टॉप से देखें कि ये शेयर कितना गिर गया है तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट ये शेयर गिर चुका है।
तो कुछ भी नहीं, ऐसे शेयरों में नहीं फंसना जहां पर पंप और डंप चलता है, अपर सर्किट लगते हैं, ऐसे शेयरों में आपको नहीं फंसना। आपको ग्रोथ स्टोरी कुछ और दिखाई जाती है, होता कुछ और है, है ना। और आपको देखना है, सीखना है, समझना है, आपको अच्छे से इन्वेस्ट करना है, क्योंकि अगर आप अच्छे से इन्वेस्ट नहीं करोगे तो आप फिर उन लोगों में शुमार हो जाओगे जिन्होंने पैसा खोया है। आप उन लोगों में अगर शुमार होना चाहते हो जिन्होंने पैसा बनाया है तो आप सही तरीके से इन्वेस्ट करिए, और उसके लिए आप चाहो तो हमसे कांटेक्ट करके सीख सकते हो, हमारे साथ काम कर सकते हो, है ना। हम आपकी हेल्प करते हुए नजर आएंगे। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिए, है ना। और जितना हो सके सीखने की कोशिश करें, जितना सीखेंगे उतना पैसा आपका बनेगा। So thank you so much, God bless.